हेलो फ्रेंज बूर्मोनी आप सब कैसे हो आशा रखत आप सब बहुत अच्छे होंगे में सुप्रेया में अब सभी को सवगत करती हूँ बीटुफल अभी सुप्रे के नहीं ब्लॉक में फ्रेंज अभी बज़े सुबे का सारे 8 तो अभी से में मेरा ब्लॉक स्टार्ट कर रही हूँ और में लेके आगई मेरा स्पेशल चाय यह देखिये और यह देखिये फ्रेंज में क्या और के बैठी हूँ चदर क्योंकि बच्चे तो सुबे और लेडी चदर रखके सो जाते हैं तो मैं आज भी उठाया है कि मुझे खुद को इस तरह ठन लग रहा है क्योंक तो सबसे पहले में चाय पी लेती हूँ आप सभी ने चाय पीया फ्रेंज में प्याता जल्दी पी लेजिए तंडी के मौसाम ना आने जैसे शुरू हो जाता है तब मुझे लगते किधा तो भूमने के लिए जाओ चाय पीना खतम होगा फ्रेंज अभी में फांदा सुर्ट बैठ्रूंजी उसके बार उठोंगी मुझे लग रहे है इधर अभी सोजयाओ सुपे मेले यह कपड़े का रेकना फ्रेंज बहुत दीन के बाद फूरा खाली हुआ है क्यों अल्टम्स भरा हुआ रहा है तब सबने बहुत ब्लॉक में नोटीज भी किया तो अब ही जब खाली है तो इसको ऐसे क्यों फैला के रखो इसमें जगा मार जाता है उसके अच्छा है को फोल करके रख देती हूं जब लगेगा फिर इसको फिल लगा लूंगी यह देखिए फोल हो गया काम भी आसन हो जाएगा लेकर इसक सब्सक्राइब में जब लगेगा तो फिल से ले लूंगी तो खाली-खाली लग रहा है आज फ्रेंड्स हवा का हो रहा है लेकिन ज्यादा नहीं हो रहा हलकल का हवा हो रहा है प्रेंज इदर मैंने पाच अंडा बोईल कर लिया अब इसको छील लेती हूं कि अंडा कभी सब्सक्राइब देखते हूं क्या बनाती हूं कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि इदा से अंडे का छील का साई चोटक एक टुक्र में ले रहे हूं देखिए मैं क्या करती हूं अब है अब है अंडा लिया हार अंडे का दोनों साई चोटा चोटा करके में चीट दूंगी तो इसके बज़ा से इसके अंदर मसाला भी जाएगा अब भी में लगाऊंगी नमाक हल्दी कम से कम आदा घंटे तक में ऐसे लगा के रखूंगी इसका कलर ना फ्रेंस पूरा लाल लाल टाइप का हो जाता है और अंडा फ्राइग करने के बाद इसका टेस्ट भी पूरा अलग होता है मुझे तो बहुत ही अच्छा लगता है एक बर भर पर ट्राइब करके देखना ऐसा करके अंडा फ्राइब शायद आप सबको भी अच्छा लगेगा लेकिन फटाफट फ्राइब नहीं करना कम से कम आदा घंटे तक ऐसा रखना तो कलर आता है प्रेंस यह बाकी का अंडा में सबसे पहले फ्रीज में रख देती हूँ नहीं कब टूट जाएगा मुझे भी पता नहीं लगेगा देखिए हलका हलका करके अंडा का कलर कैसे चेंज हो रहा है और आभी मैं करूंगी अंडा का एक हलका असा सबजी आलू डलके सरे प्रेंस एक चीज दिखाती हूँ में फिरो कि यह देखिए मेरे हाथ में क्या है कल दो पैर में मैं जब बोली थोड़ा सबटा के कलो व्हों वह नहीं मुझे ड्राइंग करने कोमान एमण मिल ठीक है तो ड्राइंग करो तो दिखाती हूं कितना सुन्दर ड्राइंग किया बरीगुरियाने पूरा कंप्लीट नहीं हुआ यह देखिए आधा ही वहा है आधा शाहरा स्कूल से आने के बाद फिर पूरा कर लेगी देखिए इधरी कलर रख दिया करके कुछ को अब आप सब गेस करके मुझे बताना ये घ्किए हाथ हाथों से किया है और अर्रे क्या है पता है ध्या है पता है यह है तो पेस्ता का कवर देख सकते हैं फ्रेंस पीछे ऐसा बोर्ड लगाया पीछे के तरफ कलर नहीं किया ना सिर्फ सामने के तरफ ही कलर किया पुरा ओ यह भी पुरा खुद नहीं बनाया लेकिन इसने बनाया मैं नहीं बोलूंगे आप लोग गस करके मुझे बताना तो इसको मैंने इधर सुन्दर करके रख दिया तो में लग जाती हूं किचेन में नहीं तो अभी देख सकते फ्रेंस कितना बजिया है दस बजने में 20 मिनीट बाकी है यह मैंने पंकी ले लिया तो सबसे पहले ना आलू कॉट लेती हूं ज्यादा आलू में नहीं डालूंगी अंड़े के अंदर यह अलू कटकर ले एक ही आलू से देख सकते ज्यादा पिस नहीं हुआ है और एक प्याज कट लोंगी ज्यादा गाराज भोल में नहीं बनाऊंगी कि प्याज को पहले में बारिक करके कट लेती हूं यह देखिए आलू ले लिया प्याज ले लिया अभी थोड़ासा लसुन लोंगी ज्यादा नहीं लिए अभी में इसको पूट लोंगी अब यह देखिए से ब्लसुन यह आठ दस टुक्रा ही होगा कर दो होगा निक्स अप्टे फ्रेंज कर आवी करम करने के लिए मैंने बिठा दिया होगा लाला करके पूरा कर लिया मैंने पिया अंडा को जीरा कटा हुआ प्याज लसुन इसको मैं हलका सा फ्राइ कर लोंगी और यह जो मेना आलू कि इसको मैंने फ्राइ नहीं किया क्योंकि यह बीना फ्राइ करके में डालूंगी इसका टेस्ट अलाग होता है अदरग लसुन पिया जीरा का पैस्ट पूर सापनी वीट ग्रिंचिली, कच्छा अलू, प्राई किया हो अंडा, अलू के पूरा मेरा रेडी हो गया, अलू की एकदम सुका सब्जी पहले मैंने मेने सोचता पतला टाइप का बनाऊंगी हलका ग्रेवी वाला लेकिन मुझे लग रहे हैं इसका अगर में हलका बनाऊंगी टेस्ट बिल्दकुल नहीं लगेगा, तो पूरा सुका बनाई यह द कि आप लोग चाहते हो तो इसमें ज्यादा मसाला भी आड़ कर सकते हो देख लीजिए फेंस मेरा अंडा आलू का सब्जी बनके पूरा रेडी हो गया है चारो तरह पेपर लगा के क्या होगा अच्छा अच्छा कलर नीचे ना है इसकी वजह से ना फेंस इसकुल से आने के बाद ड्राइंग कंप्लिट करना है इसलिए ड्राइंग लेके फिर से बैठ गये फेंस आशा रख तू आज का ब्लॉग जरूर अब सब को अच्छा लगेगा फिट मिल तू कल का ने ब्लॉग में तब तब के लिए बाई झाल